हेलो नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel study with Vikash Saini पर। तो जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं, आज की इस वीडियो के अंदर यहाँ पे हम लोग सिर्फ और सिर्फ डिस्कशन करने जा रहे हैं कनिष्ठ राजस्व लेखाकार प्लस तहसील राजस्व लेखाकार के ऊपर कि आखिर आपका जो रिजल्ट वगैरह वो कब तक जारी किया जा सकता है, कब तक आपको आपका जो रिजल्ट है वो देखने को मिल सकता है, और साथ ही में इस बार आपका जो कट ऑफ वगैरह वो क्या रहने वाला है, और साथ ही में आपका प्रीवियस ईयर जो कट ऑफ वगैरह वो कितना रहा था, कितना आपका जो कट ऑफ वगैरह वो गया था। तो इन टॉपिक को हम लोग यहाँ पे वन बाय वन करके यहाँ पे डिस्कशन करने वाले हैं। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे इस वीडियो को एक लाइक नहीं किया है तो एक लाइक कीजिएगा, इस वीडियो को आप लोग अधिक से अधिक शेयर कीजिएगा, सपोर्ट कीजिएगा, और साथ ही में अगर आप हमसे फर्स्ट टाइम कनेक्ट हो रहे हैं तो आज ही हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइबर प्लस बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, क्योंकि हम लोग आपके लिए हर रोज़ ऐसे ही आपके जो वीडियोस वगैरह वो इसी प्रकार के लाते रहते हैं। तो चलिए बिना देरी के आज की इस वीडियो की हम लोग शुरुआत करते हैं। तो टॉपिक का नाम आप लोग देख ही पा रहे हैं, तो यहाँ पे हम लोग डिस्कशन करने जा रहे हैं J R A N T R A। सबसे पहले यहाँ पे हम लोग जानते हैं इनका Expected result date है। Expected result date है कि आपका जो रिजल्ट है वो कब तक जारी किया जा सकता है। जूनियर रेवेन्यू अकाउंटेंट प्लस आपका जो तहसील रेवेन्यू अकाउंटेंट है इसका जो रिजल्ट है उसके ऊपर। तो ये जानने से पहले हम लोग जानते हैं आपका प्रीवियस ईयर रिजल्ट डेट के बारे में। प्रीवियस ईयर रिजल्ट डेट कि लास्ट टाइम आपका ये एग्जाम कब कंडक्ट हुआ था और इसका जो रिजल्ट है वो कब जारी किया गया था। तो इससे पहले आपका जो एग्जाम है वो 2016 के अंदर कंडक्ट हुआ था। मीन्स आपकी जो वैकेंसी थी J R A N T R A, ये आपकी वैकेंसी थी 2013 की, लेकिन इसका जो एग्जाम है ये आपका कंडक्ट हुआ था 2016 के अंदर। तो 2016 के अंदर आपका जो एग्जाम डेट है वो था आपका 4 अक्टूबर 2016। 4 अक्टूबर 2016 को आपका जो एग्जाम है वो कंडक्ट होता है और आपका जो रिजल्ट है वो लगभग 7 नवंबर 2016 को आपका जो रिजल्ट है वो जारी कर दिया जाता है। 4 नवंबर को आपका एग्जाम, 4 अक्टूबर को आपका एग्जाम कंडक्ट होता है और 7 नवंबर 2016 को इसका जो रिजल्ट है वो जारी कर दिया जाता है। तो यहाँ से आप लोग एक अनुमान लगा सकते हैं कि जब आपका एग्जाम कंडक्ट हुआ था तो उसके लगभग अराउंड 35 दिन बाद में 35 डेज आपका जो रिजल्ट वगैरह वो जारी कर दिया गया था। आपके सामने है, यह है आपका एग्जाम डेट 4 अक्टूबर और ये आपका रिजल्ट डेट 7 नवंबर 2016।
तो लगभग 35 दिन बाद में आपका जो रिजल्ट है वो जारी किया गया था। 2000 जो आपकी 16 वाली वैकेंसी है उसका रिजल्ट है। अब बारी आपकी एक्सपेक्टेड रिजल्ट डेट है। तो आप और हम सभी लोग जानते हैं कि आपका जो एग्जाम है, आपका जो इस बार का एग्जाम है, ये आपका कंडक्ट हुआ था एग्जाम डेट 11 फरवरी 2024 है। 11 फरवरी 2024 को इसका आपका एग्जाम कंडक्ट होता है। तो अगर हम लोग प्रीवियस ईयर को देखें तो आपका जो रिजल्ट है वो लगभग एक्सपेक्टेड मानकर चलिए, expected result date, expected result date ये आपका 15 मार्च, 15 मार्च तक आपका जो रिजल्ट है वो जारी किया जा सकता है। आपका जो रिजल्ट है आपको देखने को मिल सकता है। ये आपका एक संभावित है, ये आपका एक एक्सपेक्टेड डेट है, लेकिन फिलहाल इसके ऊपर आपका कोई भी नया ऑफिशियल अपडेट वगैरह वो जारी नहीं किया गया कि आपका जो रिजल्ट है वो इस तारीख को जारी होने वाला है। ये हमने आपको सिर्फ और सिर्फ आपका जो लास्ट ईयर का पैटर्न है, आपका जो प्रीवियस ईयर पैटर्न है, आगे आपका एग्जाम इस डेट को कंडक्ट हुआ था और उसके इतने दिन बाद में आपका जो रिजल्ट है वो जारी किया गया था, उसी के आधार, आधार पर आपको ये बताया गया है expected result date for J R A N T R A 2023। तो एक्सपेक्टेड यानी कि मार्च के सेकेंड वीक तक आपका जो रिजल्ट है वो देखने को मिल सकता है। और जैसे आपका कुछ अपडेट मिलेगा, कुछ न्यू ऑफिशियली अपडेट है, तो आपको अलग से वीडियो बना करके सबसे पहले आपको अपडेट है वो कर दिया जाएगा। तो इसके लिए आप लोग इस वीडियो को अधिक से अधिक लाइक कीजिएगा, अधिक से अधिक शेयर कीजिएगा और साथ ही में आप लोग हमें सपोर्ट करना मत भूलिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, बाकी हम लोग डिस्कशन कर दें आपका नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Thank you so much.